सर्दी के मौसम में अगर गर्मा गर्म कॉफ़ी मिल जाए और वो भी ऐसी इतनी झाग वाली कॉफ़ी और ये बनाना इतना इजी है ना, सिर्फ़ एक मिनट से भी कम समय में आप इसे बना के तैयार करेंगे और इतनी देखिए झाग वाली कॉफ़ी बन के तैयार होगी बिना मेहनत के, कोई मेहनत नहीं लगने वाली है इसमें, सिर्फ़ बस एक मिनट से भी कम का समय लगने वाला है। तो चलिए फिर वीडियो को शुरू करते हैं। तो यहाँ पे देखिए मैं पाँच टीस्पून ले रही हूँ, फाइव टीस्पून यहाँ पे coffee powder ले लेंगे और यहाँ पे इसको मिक्सर जार में डाल देंगे। इसी के साथ अब मैंने जैसे पाँच चम्मच मैंने कॉफ़ी लिया है तो दस चम्मच यहाँ पे मैं चीनी ले लूँगी। तो आपको ये क्वांटिटी रखनी है, जो आप कॉफ़ी ले रहे हैं उसका डबल कर लेना है। तो दस चम्मच यहाँ पे चीनी को डाल लेंगे। अब इसको डालने के बाद ना यहाँ पे हम इसे एकदम फाइन ना ग्राइंड कर लेंगे। तो यहाँ पे इसको ग्राइंड कर लेते हैं। देखिए एकदम फाइन ग्राइंड करना है। तो चलिए इसको ग्राइंड करते हैं। ये देखिए इसको मैं एकदम फाइन ग्राइंड कर रही हूँ। और ये देखिए ग्राइंड करने के बाद कुछ ये ऐसे ही इसका जो है कलर आ जाएगा। ये देखिए मैं अभी आपको दिखा देती हूँ। ये देखिए कुछ ऐसा इसका कलर आएगा, यहाँ पे देख रहे हैं आप। अब इसके बाद आपको करना क्या है, हमें यहाँ पे लेनी है कुछ आइस क्यूब, यानी बर्फ़ लेने हैं हमें यहाँ पे और इसके अंदर डाल देना है। तो यहाँ मैंने कुछ बर्फ़ डाल दिया है, चार क्यूब मैंने डाली है और इसको अब हम दोबारा से मिक्सर में चला लेंगे। ये देखिए इस तरीके से मिक्सर में चलाना है इसको और फिर मैं आपको दोबारा इसका टेक्सचर दिखा देती हूँ। ये देखिए थोड़ा सा चला के, तो चलिए इसको खोल के देख लेते हैं। तो यहाँ पे देखिए इसको खोल ले रही हूँ मैं और देखते हैं कि हुआ है कि नहीं। तो देखिए अभी इसमें थोड़ी बहुत कसर बाकी है। तो मैं अब क्या करने वाली हूँ, यहाँ पे क्यूब्स थोड़े और डालने वाली हूँ, आइस क्यूब और डाल देंगे इसमें, क्योंकि आइस क्यूब की ज़रूरत लग रही है मुझे इसमें। तो आप बीच में खोल के ऐसे देख सकते हैं। तो यहाँ मैंने पाँच छः क्यूब आइस के डाल दिए हैं। अब दोबारा से मिक्सर को हम चला लेंगे और इसको अच्छे से फेंटेंगे ताकि इसके जो फ्रॉथ है ना वो बहुत बढ़िया से एकदम बन जाए, झाग वाली पूरी बन जाए। तो मैंने अच्छे से देखिए इसको मिक्सर में चला लिया है और अब देखते हैं। तो ये देखिए कितना बढ़िया फ्रॉथ बन के तैयार हो गया है। और ये कॉफ़ी ना इतनी बढ़िया बन के तैयार होती है ना, ये देखिए। अब इसको मैं ना कांच वाले कंटेनर में इसको रख ले रही हूँ। इसको बंद करके आप रख लीजिए और कभी भी जब आपका पीने का मन कर रहा हो ना तो बस यहाँ पे इसको निकालिए और कॉफ़ी बना के पी लीजिए। तो यहाँ पे देखिए इस कांच वाले कंटेनर में इसको मैं रख ले रही हूँ बंद करके और ये बहुत ही बढ़िया कॉफ़ी बन के तैयार होती है। बाहर से भी आपको लाने की ज़रूरत नहीं है, जो लोग बाहर से मंगा के पीते हैं अक्सर। तो यहाँ पे देखिए इस तरीके से हमारी ये कॉफ़ी का जो मिक्सचर है वो तैयार है। अब यहाँ पे एक पतीले में मैं एक कप दूध गर्म कर ले रही हूँ। तो पहले हम इसको मिला लेते हैं दूध को और यहाँ पे मैंने फुल फैट मिल्क लिया है, आप जो भी यहाँ पे दूध लेना चाहते हैं वो ले सकते हैं। अब दूध को यहाँ पे अच्छे से गर्म करना है, एक बॉईल आ जाए अच्छे तरीके से। तो यहाँ पे देखिए बॉईल आ चुका है, गैस को बंद कर लेते हैं और चलिए बनाते हैं कॉफ़ी। तो यहाँ मैं डाल रही हूँ दो से तीन चम्मच यहाँ पे ये कॉफ़ी का मिक्सचर मैं इसमें डाल रही हूँ और इतनी बढ़िया ये कॉफ़ी बन के तैयार हो गई है। जैसे सर्दी देखिए खूब ज़्यादा पड़ रही है और कॉफ़ी हमारे शरीर को गर्म रखेगी। तो यहाँ पे देखिए मैं तीन चम्मच इसमें कॉफ़ी का डाल रही हूँ और फिर इसके बाद आप इसका झाग देखिएगा, बहुत ही बढ़िया बन के तैयार होगी। आप इस कंटेनर को बंद करके फ्रिज में रख दीजिए, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होने वाला है ये। और ये देखिए, अब इसमें मैं डालती हूँ गर्मा गर्म दूध। तो यहाँ पे देखिए कॉफ़ी देखिए इंस्टेंट बन के तैयार है, बिल्कुल भी टाइम नहीं लगा। इसका फ्रॉथ देखिए, झाग देखिए आप, कॉफ़ी का लग रही है ना एकदम बाहर जैसी। तो आप इसको ट्राई करिए और मेरे को ज़रूर बताइएगा कि आपको ये वाली जो वीडियो है वो कैसी लगी, क्योंकि इसका झाग आप देख सकते हैं, इतना बढ़िया झाग आ रहा है ना। पियेंगे तो आपको लगेगा कि आप कोई शेक पी रहे हैं, क्योंकि झाग ही इतना सारा है, एकदम क्रीम, क्रीमी टेक्सचर है, बहुत ही बढ़िया। तो ये देखिए इतनी बढ़िया कॉफ़ी बना के तैयार कर सकते हैं। एक साथ काफ़ी बना के रख लीजिए और अगर कोई मेहमान घर में आ रहा है खूब सारे या कोई पार्टी आपके घर में, तो आप एक साथ खूब सारा बना के रख सकते हैं और फटाफट से दूध गर्म करिए और इसको बना के तैयार कर लीजिए। तो चलिए फिर मिलती हूँ आपसे नेक्स्ट वीडियो में।